पूरी दुनिया में कोरोना वायरस का कहर तेजी से बढ़ता जा रहा है। इस वायरस की वजह से दुनिया भर में अब तक करीब तीन लाख से भी ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं करीब 45 लाख से ज़्यादा लोग इससे संक्रमित हो चुके हैं। हर वायरस की तरह इस वायरस पर ऐसी चर्चा की जा रही है कि कोरोना वायरस पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग। अगर व्याकरण की बात करें तो फ्रेंच भाषा के भाषाविद इसे स्त्रीलिंग मान रहे हैं। उन्होंने ऐसा ही मानते हुए इस वायरस के नाम के आगे ले या ला लगाना शुरू कर दिया है। खबरों के अनुसार फ्रांस के एक अकादमिक ग्रुप the academy franchise ने तय किया है कि कोरोना वायरस को वो फेमिनिन यानी स्त्रीलिंग ही मानेंगे, लेकिन पूरी दुनिया में इसकी ताकत को देखते हुए इसे पुल्लिंग कहा जा रहा है। भाषाविदों के उदाहरण के द्वारा सभी को समझाया कि जैसे कि सी आई ए है, इसे एक संक्षिप्त नाम के अनुसार ये स्त्रीलिंग है, इसलिए ये ला सी आई ए है। वहीं एफ बी आई के संक्षिप्त नाम के अनुसार ये पुल्लिंग है, इसलिए इसके पहले ले एफ बी आई होना चाहिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फ्रेंच भाषा में कोरोना का अर्थ मालाडाई पोर्वक्यू परले कोरोना वायरस है, जिससे ये देखा जाता है कि शुरुआत में ही मेलाडाई लिखा गया है, यानी जिसमें ला का इस्तेमाल किया गया है वो स्त्रीलिंग है, इसलिए भाषाविद इसे ला कोविड कहने का ऐलान किया है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.